हेलो दोस्तों सोगत आपको ओलाइट कि लासन में दोस्तों आज जो है परसंटेज का नेस्ट वीडियो जो है इस्टार्ट करें जैनि कि जो भी हमारा बच गया है आगे का गंटीन्यू करते हैं और नेक्स्ट कॉस्टन पर चलते हैं उमीद है कि आपको बहुती मजार होगा कुस्टन निकाल ले हो कुस्टन थोड़े निकाल लेकिन दोस्तों प्यार की साथ निकाल लेकिन अच्छी तरीके से और ऐसा करते हो चैप्टर कि आपको फिर दुबारा पढ़ने की जवरत ना पढ़े ठीक है एक बार में अच्छी तरह मैंनत कर लो क्योंकि बार भार थोड़ी पढ़ते रहोगे अब मान लीजिए मैं जादे जादा कुस्टन करा दो आपको करवा भी दूआ मैं लेकिन दोस्तों से कुछ फायदा होना जाना कुछ है नहीं वह तो और काम भी कर रहे हैं ठीक ह मेरा मकसद यह है कि आपको मैत आना चाहिए अच्छी तरीके से और एकदम बहतरी लेवल का हाई लेवल तक का करते हैं किसी वस्तु के मुल्य में आर परसेंट की विर्दी की गई है बाद में बड़े हुए मुल्य पर आर परसेंट की कमी कर दी गई है यदि वस्तु का अंती मुल्य एक रुपे हो तो उसका प्राणबिक मुल्य क्या होगा बहुत है तो यह कितना हो गया सो से 120 हो गया थिक है तो दोस्तों जान दीजेगा यह 120 हमने क्यों किया यह जो विर्दी करीन है यह हमने 100 पर बढ़ा के 20 को बढ़ाया है कि दो है 100 पर तो इसने क्वाद में अभु आर्क परसेंट की विर्दी की गई है कि एक वस्तु के मूले में आर्क परसेंट की घिकी गई है यान कि 100 आप बढ़ा दिया आप ही अब बलस पर अर्क की गई है भी से अब बात में बढ़े हुए फराब आस पर कम्लिकर दी यह पिर से इसमें क्या कर दी आड़ की कमी कर दी जैसे होता था ना बैस वह सोज एक सो बीस हो गया अब इसमें कि परसेंट की कमी करें ताकि उसका खर्थ ना बढ़े अगर 20% की कमी कर देंगे तो पुरा में रहे पर आ जाएगी यह निकि सोपे लिए जिसके की खर्त नहीं बड़ेगा जब सोपे आ जाएगी तो इसमें यही तो कहा है कि उसमें जो है पुन है आर परसेंट की कमी कर दी गई है तो उसके पास जो अब अंती मुल्य बचता है तो वो एक रूपे बचता है तो उसका प्रारंभिक मुल्य क्या होगा किषंट क looks in at कौस्द में कहा है उसने प्रानर्भिक मुल्य कर निकाना परही कितना मुल्य क्यांइथ हा तो हमने दो उसका इनिनेशॅल पोस्ट थी ठीक है तो इसने कहा है उस पर पहले इसने आर परसेंट की विर्दी की गई यानिकि सो पलस आर बटे सो यानिकि आर परसेंट यही तो होता है आर परसेंट यानिकि आर बटे सो तो सो पलस आर बटे सो फिर इसने कहा जिया है कि उस पर आर परसेंट की कमी की गई है ठीक और जो अज़के पास जो मुल्य बचा है आफरीका को एक उल्पा बचा है बताओ इतने बाद के लिए रहे नहीं है अगर के लिए रहे तो पिक चलते हैं आगे भाई आपको पताओ यह A है और यह B है यह A है और B है और हमने आपको टिकनोमेटरे में बताया था A पलस B ओ員टो A मैनस B परावर हो जाता है A स्कुार मैनस B स्कुार के लिए तो यह क्या हो जाएगा A स्कुार मैनस का B स्कुार अपोण 10,000 यानि की सोर्स हो गितना हो जाएगा ठीक है इस इकल टू एक और इसकी कर देंगे क्रोश मल्टिप्लिकेशन यह पोच जाएगा उपर तो यह आजाएगा दस हजार और बटे में आजाएगा दस हजार माइनस का आज स्कुएर तो यह आजाएगा अपनी इनिश्यल कोश्ट यानि कि प्रारंबिक मुल्य है बताओ इतनी बात की दिर है लिए ठीक है बताओ समझा आया कि नहीं आया दोस्तों जब कुर्शन पढ़ते हो ना तो उसको ज्धान से बढ़ रहा हो ठीक है और जैसे जै अगर सारे का सारे कोशन पढ़के एक बार मैं सुल्व करने ही कोशिस करोगे तो कन्फ्यूज हो जाओ ठीक है नेक्स कोशन आता है एक संख्या को एक्स परसेंट बढ़ाया जाता है वापस मूल्य यानि वापस उसको उसी इनिश्यल संख्या पर लाने के लिए इनिश्यल लाने के लिए उसे कितना घटाना होगा जान लीते दोस्तों जैसे हमने अभी बताया था सो पे बीच परसेंट की विर्दी की थी अगर मुझे इसे मुझले को पुराने मुझले पर लेकर आना है तो बीच की तो कम ही कहूंगा भई तबी तो यह सो पर आएगा तो इसमें क कुछ है यही एक संख्या को एकस परसेंट बढ़ा दिया यह जा्台कि सो था और उसने इसाउत बढ़ा तो यान impress परphone की करती विर्दी वापस इसको मूल संख्या पिला जाना है वापस इसको मूल संख्या पिलाना जानी कि इसी कंडि सं पहले आना है इसको तो एक्स की तू यह कमी जो है इस परितों करने पड़ेगी और परसंटेज में बनाने के लिए सो से करेंगे हम मुल्टिप्लाई ही बताओ सो एक्स बते सो पुलस एक्स बड़ा ही अच्छा कोशन है दोस्तों अगर खुदर्ण नहीं कोशिस करोगे चोटा यासे लग रहा है यह लेकिन जब अपने आप खुदर्ण ने दिमार्ग से निकालोगे तो पाच्छे मिर्ट पी जाओगे आप इसमें ही नेक्ट कोशन आता है यदि ए प्लस बी का पंदरा परसेंट बराबर हो ए माइनस बी के 15 परसेंट के तो बी का इतने परसेंट बराबर होगा एक बड़ा ही जिम्पल सा कोशन है इतो तुछ जा सा कोशन किसमें आया है सीजियल में बताओ इतने आसानन तुछ नए रखे हैं सीजियल में यदि ए प्लस बी का 15 परसेंट ए पलराबर सेंट या इनकी यह लोग कटीगा है ना तो पांच से इसको भी काट सकते हो पांचिया पंद्रह पांच बन्य पचीश ठीक है और इसकी अंदर मिल्टिपलाई कर दीजिए यह जाएगा थ्री ए पलस का 3B is equal to 5A minus का 5B ठीक है बताओ इतनी बात के लिए रहा है नहीं बई यह 3 ए उदर से जाएगा तो कितना हो जाएगा पांच में से 3 एगा यह दो ए अब यह minus का 5B है उदर जाएगा पलस का तो 3B यह है और 5B हो जाएगा आठ भी और B को पुचा दीजिए A के नीचे यानि कि यह जाएगा A upon B और 8 तो ऐसा का ऐसा दो पोज जाएगा इसके नीचे तो A की value आगई 4 और B की value आगई 1 तो उसमें यह देखे कि इसका percentage पुच्छा है इसमें कहा है कि B का कितने percent A के बराबर होगा हमने आपको starting में बताया था जब वहाँ पर उसमें पुच्छा था कि तीन गंते बताओ पूरे एक दिन का जिसका का आता है इसको हमेशा नीचे लिखते हैं तो इसने का है B का कितने percent A के बराबर होगा इसको दो method से कर सकते हो आप यह तो ऐसे कर लो B का X percent A के बराबर होगा यह फिर direct ऐसे करो B का जिसका कहा है उसने का इसको नीचे लिखेंगे बाकी जो दूसरा होगा उसको लिखेंगे उपर और परसंटेज में बनाने के लिए सो से करेंगे मंटिपला यहां कि 400 परसंटेज ठीक है और अगर ऐसे करना है बी का कितने परसंट A के एकवल होगा यानि कि B का X percent A के एकवल होगा बी की वैल्यू आपको पता है एक और A की वैल्यू है चार्ज तो X बटे होगा है सो तो सो की दृब्टिपलाई कर दीजिए वह यहां जाएगा 400 दो में थड़े आपके पास जोन तो आपको इसी लगे हो कर लीजिए हैं ठीक है नेक्ट कुस्टन पर जले हैं एक लड़के द्वारा अपने जेड़ खर्च का एक साथी को तदद बाकी बची हुई रासी का साथ 6 पर फेंट दूसरे साथी को देने के उपरां उसके पास 47 पैसे से एस बैचते हैं तो आर्म में लड़के के पास कितने पैसे थे यानिकि इस्टार्टिंग में उस लड़के के पास कितने पैसे थे बताईएगा करते हैं इस कोशन वो भी सोल जो दो दो लाइन के कोशन है जब आपकी कैल्कुलेशन फास्ट हो जाएगी न और बेस मजबूत होगा नहीं मजबूत होगी तब यह कोशन आप क्या घरोगे अप जैसे कुछ-कुछ इस्टैप को आपको लगता भी होगा छोड़ छोड़ के कर देते हो तो ऐसे ही स्टैप को छोड़ना सीखेगा और दीरे दीरे जो है अपनी स्पीड को बढ़ाएएगा ताकि आगे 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 आपको कोई भी दिक्कत ना आए क्योंकि यह के वर आपको सम्झाने के लिए तरह दमबा मंबा दिख रहा हूंगा नहीं मैं तो दो दो लाइन में कर दू है इनको देखो क्या आपको एक लड़के दुआरा अपने जेव खर्च का 80 परसेंट यानि कि जेव खर्च उसके पास था सो तो इसने काद कह दिया है जेव खर्च का जो 80 परसेंट है एक साथी को यानि कि फ्रेंड को और बाकी बची हुई रासी का शेए का सेए बाकी बची हुई रासी यानि कि जो बाकी बचा अमाउंट ऻके पास उसका जो छेए हैं यह बीश भी अपने अब में पूरा 100% है तो इसका 6% दूसरे अधर को देता है जोमा कि गूसरे बचाब बचा भी देजिया उसमें दूसरे फ्रेंट को बागी बचा पुराण में परसेंट है ठीक है वो क्या करता है सेज रह जाते हैं तो आरम में उसके पास कितने पैसे थे जेव कर्च के लिए समझ आया कि मैं आया अगर समझ गए तो आप आपका अंसर बिल्कुल एजी हो जाएगा यह उसका जेव खर्चताय के लड़के पास उसने काया कि 80% जो है उसने एक अपने परम मित्र को दे दिया उसको जरूरत थी ठीक है तो उसके पास जो बचा 20% हिस्सा बच गया अब जो जो 6% है वो उसने दूसरे मित्र को दे दिया बीडी सीग्रेट अगयरा के लिए ठीक है क्योंकि उस पे राल जाता है तो इसलिए उसने दे दिया 24 रुपे में बखा दिया उसको ठीक है तो बाकि 49% बचा 20 का भी ठीक है अब जो 49% बचाना 20 का 49% कितना होता है 20 का 94% होता है यह यह बीश इसको जीरो से जीरो काट लेजिए जीरो को नीचे नहीं काटते है ना जालता दो क्योंकि डैरेक्ट पोइंट में आंसर आ जाता है इसको ले लेजिए गा चार दोनी आठ और नोज दोनी अठारा यानिकि 118 बटे 10 यदि 18.8 कर लिजेगा है वह आपके मर्चे है जैसे आपको करना है इसको काटेगे 20 बटे 100 यानिकि 20 पंजे 100 तो यह आगे 44 में बटे 5 ठीक है बताओ इतनी बात की लिए नहीं नहीं तो जो उसके पास जो 20 के रूपे बचे है वे इतने रूपे बचे है लेकिन उसमें वास्तों में कहा है कि उसके पास भाई इतने रूपे नहीं बचे उसके पास तो 47 पैसे बचे हुए है तो 47 बटे चुराण में बटे 5 नहीं आ जाएगा और 5 को जाएगा यह उपर एई आपर ठीक है और पूरे 100 परसेंट उसका जेव कर्ज बताना है पूरा 100 रुपी दोधा जेव कर्ज तो 47 बटे चुराण में गुणा 5 और गुणा 100 बताओ इतनी बात के लिए रहने ही ठीक है कितना हो जाएगा 47 बुमी चुराण में दो से काट लिए इसको 50 और 25 यानि की 500 पैसे बचे उसके पास कितने उसके पास बचे है 200 पैसे कि खुशन में देखो क्या का था 200 पैसे बोलते हैं किसको 2.5 रुपे को यह यह रुपे में दिखे आती है उसके आनमसर बताओ इतनी बात के लिए रहा नहीं है समझ में आया बहुत को यहां से थोड़ी सी प्रसेंट को डोगी होगी आपके साथ में उसको देखिए आप वो उसके पास 47 पैसे बचे होगे हैं अब यह है पैसे ने वैल्यू और यह परसेंटेंट में तो 20 परेंट निकालेंगे तो आजयेंगे था चुराणमाबटे 5 ठीक है और चुराणमाबटे 5 की जो है वैल्यू वह है 47 रुपेगे तो एक की वैल्यू निकालेंगे तो 47 रुपटे चुराणमाबटे 5 कर देंगे और 5 पो जाएगा उपर ठीक है तो काट पीट के है पूरा इस्टार्टिंग में कितना लगा उसके पास यह खर्ट 100 रुपे तो अब कितना बचा सो था तो डाईयों के आगर उसके पास में बताव कि पने बात की लिए रहा है नहीं आगे चले से रहे है एक्स तथा वाई के वेतन का योग 2000 रुपे है एक्स अपने वेतन का 45 परसेंट तथा वाई अपने वेतन का 85 परसेंट खर करता है यदि उनकी बचत समान हो तो वाई का वेतन क्या होगा वेतन यानिकी को इस तो सैंजरी को बोलते हैं एक्स तथा वाई के वेतन का योग हो जो एक्स है और वाई है इनकी जो सैंजरी का योग है टोटल मिला था वो 2000 रुपे है एक्स अपने वेतन का 45% और वाई अपने वेतन का 85% खर्च कर देता है और जो बचत है उनकी समान है ठीक है बचत यानिकी इक्वल है यानिकी जो सेविंग है भई देखो अगर आपकी सैंजरी 10 रुपे है और आप 4 रुपे कर देते हैं खर्च तो आपकी बचत कितनी होगी तो बचत हो जाएगी आपकी 6 रुपे अगर आप पूरी जो आपकी इंकम आती है 10 रुपे उसमें से अगर खर्च निकाल लेंगे तो आपकी आजाएगी बचत यानिकी सेविंग अगर आप सेविंग करते हैं 4 रुपे की और आपसे पूछी ले जाए कि आपका खर्च कितना है तो 100 में से अपना खर्च गटा द अपना खर्च करता है 85 परसेंट इसके पास बचता है एक्स के पास 5 परसेंट की सेविंग है केवाल ठीक है और जो वाई है वाई के पास केवाल 15 परसेंट की सेविंग है तो इसने कहा है उनकी जो यह सेविंग है ना यह इक्वल है यानिकि एक्स का जो 5 परसेंट है की केवल आपको बताने के लिए लिखा है आप ऐसे नहीं करेंगे वाई को लेकर आजाईए इसके नीचे यानिकि एक्स अपूर वाई और पांच को पुचा दीजेगा उधर यह बिखिए ठीक पंच कीया पंद्रा यानिकि एक्स की इंकम है तीन यानिकि एक्स की सेविंग है तीन और वाई की है कितनी एक यानिक मत रेसियो आगया हमारे पास ठीक है बताओ इसनी बात के लिए रहे नहीं ठीक है अब ध्यान दीदिए यह हमारे पास आगी है रेशियो में वैल्यू और उनकी जो सैलरी है वो टोटल है कितनी दो हजार लेकिन हमारे पास सेविंग आ रही है तीन और एक चार तो चार की वैल्यू अगर हम निकाल लेंगे तो वह रहेगी दो हजार ठीक है और अकर एक की वैल्यू निकालते हैं चार पंज़े-बीच यानि कि 5100 रूपे और तीन की वैल्यू निकाल लेंगे तो 5 यानि कि 15 रूपे ठीक अब ये देख लीजिएगा किस की पूछी है उसमें हमने दोनों की निकाल दी X की भी निकाल दी और Y की भी निकाल दी उसने कुछ है Y का फेतन कितना है? Y का फेतन है भी Y का है 500 रूपे ठीक है और अगर X का पूछता तो X का जाता 15 रूपे बताओ इतनी बात की लिए रहे नहीं चले आगे है अब दोस्तों जो कोशन आने वाले हैं ये बड़े ही बयाना कोशन है बयाना कोशन नहीं कहेंगे लेकिन बहुत जादा पूछे जाते हैं अगर आपने इन कोशन पर मैनत कर ल हैं वे यहीं से पूछे जाते हैं तो इन कोशन को जो है आप बढ़े ही ज्यान से करेंगे कोशन है यहीं संत्रे का दाम 20% गटा दिया जाए तो एक आदमी 40 रूपे में 20 संत्रे अर्धिक खरींता है गता हुआ हम सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले से पूछे करिये और इशोवाम आपको दो तरीके से बताएंगे जो तरीका आपको सिंपल लगे उसको कर लीजिए गा इसने कहा है कि जो एक संत्रे का दाम है दाम यानि कि जो कोलत है यानि कि जो उसकी रेट है वो बीस परसेंट गठा दिया जाई तो जो हम 40 रुपे में 20 संत्रे अधिक खरीड सकते हैं तो एक संत्रे के वह जैसे अभी को करोना का टाइम चलता हुआ है आप सभी को पता है ना तो अब जो है सोना जो है काफी महँगा रखा है थीक है तो क्या आप सोने में खरीदोगे नहीं खरीडोगे लेकिन तो कि 50,000 तक कर आई सोना और मान लीजिए अगर कल को 20,000 रुपे के भाव कर दिया जाए सोना तो आ को आपकी जोग शोग हम खानेखी याली कि जो आप खरीद के ले के आते हो वो चमान आप क्या कर देते हो तो चाहाँ जाता है तो पर बर Его कि मप दोगे तो बस यही रहा मीत जानकुनर 85 में जो संत्रgas संत्रे गता है इसने कहा है संत्र संवतन गता है कितना परसेंटी संसेट और इसकी पर है है आप 20 संत्रे अधिक खरीद पारे हो 20 संत्रे अगी ओरेंग बीस ओरेंज आप संत्रे लिए इसको है ना कभी आप डबलती हो जो जाओ इसको संत्रे कि तो जो बीस संत्रे है आप अधिक खरीद पारे हो अधिक निक कम खरीद पारे हो देख ले तो हुए एक बारों जो ना अधी खरीद पारे यहां यह धट गया है यानि कि 20% का जो फरक पड़ा है वो 20 संत्रे आप अधी खरीद पारे हो जैसे सोने का दाम अगर 20,000 हो जाए तो आप 4-5-5 तोले सोने आपने घर में लाके राके रख लोगे तो इसी तरह ही हो जो है 20% जैसे ही दाम कम हुआ तो 20-20 संत्रे होने फालतों खरीदने स्टार्ट कर दिये अगर एक परसेंट की में वैल्यू निकाल दूँ यहां से तो एक परसेंट का फरक सीधा सीधा पड़ेगा एक संत्रे के ऊपर बताओ इतनी बात किया रहा है नहीं और अगर पूरे क पूरे सो परसेंट का ही मैं निकाल दूँ तो हो जाएगा एक बुना सो बराबर सो संत्रों के ऊपर फरक पड़ेगा ठीक है और हमने खरीद देते हैं जाख ज्यान दीजिए आप पांच रूपे की टोफी लेके आए 20 कितनी पांच रूपे की 20 टोफी तो एक टोफी कितने रूपे होते हैं जैसे पांच रूपे हैं तो पांच रूपे में क्या करेंगे आप 20 से डिवाइड करेंगे जितनी टोफी लेके आए तो एक टोफी का मुल्य आ जाएगा एक टोफी का मुल्य आ जाएगा पांच बटे 20 यानिकि एक बटे 4 रूपे की एक टोफी बड़ी और एक रुपे में आपको चार टोफी आ गई तो जितने रुपे होते हैं अगर उसको जितना भी समानम खरीद के लेके आये हैं उससे डिवाइड कर देते हैं तो एक का वैल्यू आ जाती है अब वो भई 100 संत्रे का भरक पड़ा है और वो जो है 40 रुपे में खरीद के लेके आये था 40 रुपे में तो जितने रुपे होते हैं उतने संत्रे से अगर डिवाइड कर दूं तो एक संत्री की वैल्यू आ जाएगी नहीं आ जाएगी ये बताओ आप एक संत्रे की वैल्यू आ जाएगी बताओ ठीक है कुस्तन में क्या पुछा है इसने यही तो पुछा है सायर ठीक है यह तो आई रूपे में है ठीक क्योंकि 40 रूपे देना ही है तो 100 संतर दे तो 40 बटे 100 यानि की 4 बटे 40 ही कर लेगे इसको और पैसे रो बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं 100 से कर देंगे गुणा तो यह 40 से 40 कर जाएगा तो यह पैसे रोपे जाएगा 40 पैसे बताओ इतनी बात समझ आई कि नहीं आई अब इसको समझ आप दूसरे मैथड़ से अगर यह समझ में आगी तो ठीक है आपको एक मैथड हो रहे है इसको इस कोस्टन से ही 4 कोस्टन पूछे जाता है यह तो आई है अब की वैल्यू एक पूझने जाती है पुराणी वैल्यू अभी सारा बताएंगे आपको जाने से बीस परसेंट गता की बड़ा बीस परसेंट गता यानि की बीस परसेंट की वैल्यू होती है बीस बटे सो यानि की एक बटा पांच यानि की रेट और खपत खपत यानि की खाने माला है ठीक है जितने आप कम्या फिर फाल्त लेके आते हो उसको बोलते हैं है बटे धेखो पहले रेट माल्यू ये था ठीक है पहले सोना था कितना पचास अजार का अब हो गया 20,000 का, ठीक है, जान देंगे, पहले 5 था, अब उसने का 20% कर दिया, यानि कि 20% 5 का होता है, एक, तो एक कर दिया, तो अब हो गया 4 रेट, पहले तो 5 था, लेकि अब हो गया रेट 4, और जो खपत होती है न, तो खपत बिल्कुल इसकी उल्टी होती है, यानि कि 4 पहले 5, बताओ, इतनी बात के लिए नहीं, भई अगर रेट जादे है तो आप समान कम खरीदोगे, अगर रेट कम है तो समान जादे खरीदोगे या नहीं खरीदोगे, तो अब जो है खपत आई है, खपत की कितनी की बढ़ोतरी होगी, क्योंकि जानते समान खरीद रहे हो आप 5, पहले खरीदते दे 4, अब खरीदोगे 5, तो यानि कि एक फाल तो खरीद रहे हो आप, और उसने कहा है, आप वास्ताव में 20 संत्रे फाल तो खरीद रहे हो, तो एक संत्रे की वाल्यू आगी 20 रूपे, ठीक है, और अगर 4 की निकालो मैं, तो कितने संत्रे फाल तो 2, 4, 8, यानि कि 80 संत्रे आप पहले खरीदते थे, और अब खरीदोगे कितने संत्रे, 20 पंजे 100, यानि कि पहले तो खरीदते थे आप 80 संत्रे, लेकिन अब खरीदोगे आप 100 संत्रे, तो यही तो यह खपत पूछ लेगा आप से, एक दो चीज़ तो यह होगी, पहले खपत कितनी थी अब खबत कितनी है ठीक अब ध्यान दीजिए कोर्शन में इंट्रेस्टिंग है 40 रूपे थे आपके पास बताओ 40 रूपे थे नहीं यह वाले ठीक 40 रूपे थे आपके पास और ये है 80 संत्रे 80 संत्रे करी ठीक और 5 का भाव था 40 रूपे थे आपके पास पहले है और संत्रे आप खरीते थे 80 लेकिन अब रूपे थे आपके पास 40 ही है लेकिन संत्रे खरीत रहे हुआ आप फार्दू यानि कि 100 बताओ इतनी बात किलियर है नहीं बही पहले 40 रूपे थे और अब भी तो आपके पास 40 रूपे ही है लेकिन पहले तो आप 80 संत्रे करीते थे लेकिन अब आप खरीद रहे हो 100 संत्रे ये रूपे में वैल्यू आई है और पैसो में बनाएंगे तो 100 रिक करेंगे गुना बताओ इतनी बात किलियर है नहीं चानीस तुनी असी और दो से इसको काट दिया 50 यानि कि ये तो आगे 50 पैसे ठिक और ये कितने आगे 100 से 100 पट गया 40 यानि कि पहले 50 पैसे में खरीदते थे आप और अब खरीदते हो 40 पैसों में तो ये वैंडियू होगी 40 पैसे यही तो आई हमारी तो ये कुस्चन आप क अगर ये कुस्चन की लेंक तो चार प्षण की लेने चार चीव ज़िविला रोजाएंगा पुरानी खपत क्या थी अब की खपत क्या है पुराणा मुल्य है और अम करता जो विल थे पैसे की अब Оले इसे नहीं है जैसे आपकी समझाय ऐसे कर लीजिए का कुस्टन उसमें कुछ परेशानी वागे बात नहीं है एक कुस्टन हो लीजिए गा बिल्कुल ऐसे ही है आमो के मुल्ले में 20% की विर्दी हो जाने से एक व्यक्ति को 40 रुपर में 4 कम मिलते हैं तो पहले तो विर्दी जे पहले 15 मुल्य पंद्रा आम का मुल्य क्या था भाई अब के बार एक मैंतर से करूँगा मैं दूसरे से कर लें न आप ठीक है जो यह वाला मैंतर है इससे खुद कर लेंगा इसमें का है 20% की हुई है विर्दी यानि की 20% का जो फर्क पड़ा है टोटल टोटल सीधे सीधे चार आम कम मिलते हैं यानि की 4 मैंगो आप कम मिलते लगे हैं अगर 1% का मैं आपसे फर्क पुछूँ तो आ रहेगा 4 बटे 20 और अगर पूरे की पूरे 100% का मैं आपसे फर्क पुछूँ तो यह हो जाएगा 4 बटे 20 गुना 100 यानि की 20 पंजय सो यानि की 20 आम जो है आपको अब कम मिलेंगे बताओ इतनी बास की लिए हैं नहीं और इसने का आए 40 रुपे में 4 आम कम मिलते हैं टोटल हमारे पास आए है 40 रुपे थे हमारे पास अब हमें यह 20 आम मिलते हैं कम तो एक आम की कीमत आ रहेगी नहीं वही टोटल 40 रुपे थे अब 20 आम कम मिल रहे हैं ठीक है TOTAL So Per Set 1 तो एक की wellio आ जायेगी दो रुपे परति आाओ नम बता इतनी बात की तेसी यह नहीं यह जो दो रुपे परति आम आया है ना ये मूल्या 아या है एक आम का ठीक है ये जो है अब मूल्या आया है यान कि पहले जो मूल्या तहान पहले जब बढ़ा नहीं था, लेकिन अब बढ़ के आया है, दो रूपे परतियान एक कम होगे, लेकिन जो प्रारंबिक मूर्य था यह उस पर यह तो बढ़ा था, जो प्रारंबिक मूर्य था, उस पर हमने कितना बढ़ाया था, 20% की फिर्दिकरीदी नहीं 20% यानि की 120 बटे 100 100 पर बढ़ाया हमने 120 बटे 100 और जो बढ़कर मुन ले आया वो दो रुपे था हमारा बताओ इतनी बात के लिए थे नहीं के लिए है बाई जीरो से जीरो काट देंगे दो चिल बारा दो पंजे 10 पांदुनी 10 बटे 6 ये आगया प्रारामबिक मुल्य यानि की पहले जो मुल्य था लेकिन उसमें पुछा है पहले 15 आम का पुछा था उसमें तो पंद्रा का मुल्य निकालने के लिए 15 से क्या करतेंगे मंद्डी पलाई दो तीन दो नीच है तीन पंजे 15 और दो से इसको काट देंगे दो पंजे 10 यानि की पांद पंजे 25 यानि की पहले जो मुल्य था वो 25 रूपे था पंद्रा मुल्य था ठीक है ऐसे आप चार के चार को से निकाल सकते हो इसी वाले फॉर्मूले थे ठीक है वो आप देख ले ना जैसे आपको जोन सा मेतट एजी लगे वो कर लीजेगा हमने आपको इस वाले में बता दिया अच्छी तरीके से अगर समझ नहीं आ रहा है तो एक बार देख लिजेगा नेक्ट कोसन आता है बड़ा ही अच्छा चीनी के दाम 10% कम हो गए है पहले की बड़ी रूई कीमत पर 18 कौन तल चीनी खरीदे जाने वाली उस धनरासी से यानि कि उस अमाउंट से अग कितने कौन तल चीनी खरीदी जा सकती है परी देखो बड़ और चीनी का बाराम जो है 10% कम यानि कि पहले था 100 अब हो गई 90 यानि की 10% हो गया कम नुकरिणो, यू कहरा है कि पहले की बढ़ी हुई कीमद पर 18 कॉंटल चीनी खरीदी जाने वाले उस दंराची से यानि जो पहले खरीदी जाती थी उससे अब कितने कॉंटल चीनी खरीदी जा सकती है उसी से, मैं ध् synchronous इनी थी पहले भाव था 100 रुपे का तो 18 बॉर्ण चुन्डी खरो दोगे, तो 18 गुना सूनी हो जाएगा अधरा सो रुपए की हो जाएगी नहीं if चिन्डी की बॉरी भाई चिन्डी की जो बॉरी का भाव है 100 बोरती कॉंटल है ठीक है और ये है 18 कॉंटल तो 18 गुना सूनी हो जाएगा यानि कि 1800 रुपे की एक चिन्नी की बोरी हो जाएगी कहरे लगा बाई अब भाव 90 रुपे हो गया तो इसे 90 से क्या कर दो डिवाइड कर दो अब अब willen जो है 30 सो में 7itel न इसे खठा दीजिए नो दुनी 18 तो अब जो है 20 क कॉंतल में चिन्नी पहले मिलकी ही 28 कॉंतल अब मिलेगी 20 क कॉंतल क्यूं क्योंकि रेट हो गया कम कितना 10% less हो गया तो अब मिलेगे आपको 20.00 तल चीन नहीं बताओ समझाया कि नहीं आगा सिंपल के कुछन है लेकिन तो ड़ाट टर्की है ठीक है तो मिलता है फिर आपसे अगली वीडियो में अगर कुछ भी चीज समझने आती है तो कमेंट बॉक्स कर दिया करो और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो सेर भी कर दिया करो ठीक है तो कि आपके लिए एक से बैतरिन कुछन लेके आएंगे एकदम एक नम्मर के और आपको लगता है अगर आपके आपके आस्पडोस में कोई अगर कमजोरी स्टूडेंट है तो उसको समझना चीजा हो जो फीस वगेरा नहीं दे सकता है बड़े-बड़े कोचिंग सेंटरो में तो वो चैनल दिखा दीजा हो ठीक है अगर मिलते हैं विरा आपसे अगली वीडियो में थेंक ये वर वाचिंग इस वीडियो